तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IGNOU की तरफ से एक बड़ी अपडेट आई है, जिसमें आपको ये बताया गया है कि IGNOU ने जून 2024 एग्जाम के लिए एग्जाम का सेकंड टेंटेटिव डेट शीट जारी कर दिया है, काफ़ी सारे नए बदलाव के साथ। यहाँ तक कि जो आपका एग्जाम का डेट है इसको भी चेंज कर दिया गया है। और आज मैं आपको इसी के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले क्या होता है कि आप IGNOU में जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं आपको उसका असाइनमेंट बना करके सबमिट करना होता है। अगर असाइनमेंट बना लिया है तो इसको आप मार्च अप्रैल में सबमिट कर सकते हैं। अगर नहीं बनाया है, असाइनमेंट बनाने में आपको कोई प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि असाइनमेंट का आंसर आपको नहीं मिल रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं कि इस WhatsApp नंबर पर हमारे टीम से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और जो असाइनमेंट का आंसर है वो आप पीडीएफ फॉर्मेट में कम दामों में खरीद सकते हैं। ऐसा पीडीएफ फॉर्मेट में आपको आंसर दिया जाएगा। ये जो WhatsApp नंबर है नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और अब बात करते हैं कि ये जो एग्जाम का नया डेट शीट आया है इसको आप डाउनलोड कैसे और कहां से कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस वाले पेज पर आ जाना है। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, IGNOU का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको मिल जाएगा tentative date sheet for June 2024 term and examination ODL mode. इस पर आप क्लिक करेंगे। अगर यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो आपका पुराना वाला डेट शीट है 20 फरवरी वाला, ये वाला डाउनलोड होता है। तो आपको क्या करना है, आप जो भी डिवाइस में इसको ओपन कर रहे हैं जैसे कि मोबाइल में या फिर डेस्कटॉप में, तो उसका आप सभी जो ब्राउजिंग हिस्ट्री है उसको आप डिलीट कीजिए और फिर से आप ट्राई कीजिए। तो यहाँ पर ये जो नया डेट शीट आया है 19 मार्च वाला आपका ओपन हो जाएगा। इससे पहले भी IGNOU ने एग्जाम का डेट शीट जारी किया था 9 जनवरी 2024 को, लेकिन उसमें एग्जाम का डेट नहीं बताया गया था। और फिर जो पहला डेट शीट है जिसमें एग्जाम का डेट भी बताया गया था 20 फरवरी को जारी किया गया था, जो कि आप देख सकते हैं फर्स्ट। और यहाँ पर आप देख सकते हैं second tentative date sheet for June 2024 examination के लिए ये 9 मार्च को आया है। मतलब कि 9 मार्च को इस डेट शीट को तैयार किया गया, लेकिन वेबसाइट पर इसको आज ही पब्लिक किया गया है। और ध्यान रखें ये आपका टेंटेटिव डेट शीट है, फाइनल डेट शीट नहीं है, यानी कि इसमें अभी और भी बदलाव किए जाएंगे। जो आपका फाइनल डेट शीट रहता है एग्जाम स्टार्ट होने से एक या फिर दो हफ्ता पहले जारी किया जाता है। तो पहले तो यहाँ पर आपको ये बता दिया गया है कि जून 2024 एग्जाम के लिए जो एग्जामिनेशन फीस सबमिशन का पोर्टल है वो 1 मार्च को ही स्टार्ट कर दिया गया है और आप अपना एग्जाम फीस सबमिट कर सकते हैं। जो बदलाव किया गया है हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर आपको जो एग्जाम क्लैश हो रहा है, यानी कि अगर आपके दो सब्जेक्ट का एग्जाम एक ही दिन और एक ही टाइम में दे दिया जाता है, तो पहले तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि किस कंडीशन में जो आपका सब्जेक्ट है उसको क्लैश नहीं माना जाएगा। यहाँ पर जो कंडीशन दिया गया है, इसके अलावा अगर कोई और स्थिति है आपका सब्जेक्ट क्लैश हो रहा है तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पर आपको बताया गया है कि 18 मार्च 2024 तक ये जो ईमेल आईडी है date sheet at the rate IGNOU dot A C dot in, इस पर आपको ईमेल सेंड करना होगा। ये जो डेट है इसको एक्सटेंड कर दिया गया है, तो जो आपका सब्जेक्ट क्लैश हो रहा है इसको ठीक कर दिया जाएगा।
यहाँ पर ये जो सब्जेक्ट दिया गया है इसका एग्जाम एमसीक्यू बेस्ड होगा, जिसका आंसर आपको ओएमआर सीट पर देना होगा। नीचे करते हैं तो इसके बारे में आपको अच्छे से पता होगा ग्रुप के सब्जेक्ट के बारे में, जैसे कि यहाँ ग्रुप फोर हो गया, इसमें जितने भी सब्जेक्ट दिए गए इसका एग्जाम एक ही दिन और एक ही टाइम में होगा और ये क्लास होता है तो इसको क्लास भी नहीं माना जाएगा। देखिए जो आपका एग्जाम है वो एक जून 2024 से स्टार्ट होने वाला है और जो आपका आखिरी एग्जाम है वो आपका 8 जुलाई 2024 को खत्म होगा। और इससे पहले का जो डेट शीट आया था, यानी कि जो 20 फरवरी को डेट शीट आया था, उसमें आप देखेंगे तो आपका आखिरी एग्जाम 6 जुलाई को था, लेकिन नए वाले डेट शीट के अकॉर्डिंग आपका आखिरी एग्जाम 8 जुलाई को है, यानी कि आपका एग्जाम जो है दो दिन एक्स्ट्रा होने वाला है। उसके अलावा ऐसे काफी सारे सब्जेक्ट है जिसका एग्जाम का डेट आगे पीछे कर दिया गया है। कैसे वो आप समझिए, जैसे कि यहाँ पर मैंने सिर्फ तीन ही नोट किए हैं, लेकिन तीन के अलावा और भी काफी सारे सब्जेक्ट है। ये ECO zero nine दिया गया है, इसको अगर आप पुराने वाले डेट शीट में सर्च करते हैं जो 20 फरवरी को आया था, तो इसका एग्जाम देखेंगे तो मॉर्निंग में दिया गया है 3 जून को, लेकिन नए वाले डेट शीट में देखेंगे यानी कि जो 9 मार्च को डेट शीट आया है तो इसमें आप देख सकते हैं इसका एग्जाम अब कर दिया गया है 8 जुलाई को मॉर्निंग में। ऐसे ही जैसे कि ये सब्जेक्ट है B E G L A एक सौ सैंतीस, पुराने वाले डेट शीट में देखेंगे तो इसका एग्जाम दिया गया है 28 जून को, लेकिन नए वाले डेट शीट में देखेंगे तो इसका एग्जाम दिया गया है 8 जुलाई को। ऐसे ही एक और सब्जेक्ट देख सकते हैं E H I zero one, अगर पुराने वाले डेट शीट में देखेंगे तो इसका एग्जाम दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इवनिंग में 3 जुलाई को, लेकिन नए वाले डेट शीट में देखेंगे तो इसका एग्जाम दिया गया है इवनिंग में 8 जुलाई को। यानी कि एग्जाम का यहाँ पर जो डे दिया गया है, जो तारीख दिया गया है वो तो वही है, लेकिन काफी सारे ऐसे सब्जेक्ट है जिसका एग्जाम का जो डेट है वो आगे पीछे कर दिया गया है। तो आपको क्या करना होगा, ये जो नया वाला डेट शीट आया है इसको आपको डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड लिंक से नहीं होता है तो इसे मैं अपने Telegram Channel पर भी डाल दूंगा, यहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप कंट्रोल के साथ एफ की को प्रेस करेंगे, सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा। मोबाइल में भी आपको सर्च का ऑप्शन मिल जाता है, वहीं पर आपको सर्च करना होगा जिस भी सब्जेक्ट का आपको डेट शीट पता करना है तो बस वो आपको यहाँ पर टाइप करना होगा। जैसे कि मैं डाल देता हूँ बी एच आई सी एक सौ एक, तो यहाँ पर ये इस तरीके से हाईलाइट करके बता दिया गया है कि जो आपने सर्च किया है इसका एग्जाम इवनिंग में 22 जून को होने वाला है। ऐसे ही मान लीजिए कि अगर आपका कोई और सब्जेक्ट है, मैं डाल देता हूँ B E V A E एक सौ इक्यासी, ये मैंने यहाँ पर डाला, इसको सर्च किया तो इसका एग्जाम दिया गया है इवनिंग में 1 जुलाई को। तो आपके पास जितने भी सब्जेक्ट है वो आपको यहाँ पर इस तरीके से ही सर्च करना होगा। जैसे कि मैंने डाल दिया M P S zero one, और जीरो वन से नहीं आता है तो आप इसको डायरेक्टली एम पी एस वन भी डाल सकते हैं। एम पी एस वन से भी नहीं आता है तो M P S zero zero one से आप ट्राई कीजिए। तो ऐसे भी आपको ये सर्च करना पड़ सकता है। जैसे कि मैंने सर्च किया तो यहाँ पर दिखा दिया गया है ये जो सब्जेक्ट है जो आपने सर्च किया है इसका एग्जाम मॉर्निंग में 5 जून को होने वाला है। एग्जाम आपका दो सेशन में होगा, मॉर्निंग सेशन का एग्जाम 10 बजे से 1 बजे तक और इवनिंग सेशन का एग्जाम 2 बजे से 5 बजे तक। तो आपके पास जितने भी सब्जेक्ट है सभी का एग्जाम का शेड्यूल आप ये जो नया डेट शीट आया है इसमें से नोट कीजिए और इसी के अकॉर्डिंग आपको अपनी एग्जाम की तैयारी करनी होगी। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।